नमस्कार आप देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ अलीशा जुनीचा क्या हम महफूज हैं? मैं हर वो नारी से पूछना चाहूंगी जो वर्किंग है और जो नोडोड वर्किंग हैं क्या हम महफूज है या नहीं? हमारे देश में रेख के आकड़े दिन बदिन बढ़ते जा रही हैं अगर हम बात करें आजकर छोटी बच्चीयों के साथ भी रेख हो रही हैं लोग लड़कियों के कपड़ों पर कमेंट्स करते हैं कोई लड़की छोटे कपड़े डालती है तो लोग बोलते हैं कि तुम्हारे छोटे कपड़े डालने की वज़ा से रेख हो जाएगा ये हो जाएगा लेकिन अगर हम राम रहीम के मुद्धे के बारे में बात करें तो वहाँ पत्वी साद्वियों के साथ बलातकार हुआ था क्या साद्वी छोटे कपड़े डालती है थालफी में एक जैकपूर का मामला सामने आया है जिसमें की साथ साल की बच्ची के साथ बलातकार कर दिया गया जिसे देन दुनिया की भी बारे में जानकारी नहीं है उस साथ साल की बच्ची का बलातकार हो गया जिसका अरोपी सिकंदर उर्फ जिन्वारों को राजस्थान के कोटा से गिरवदार कर लिया गया मामला 1 चुलाई 2019 का है 6 चुलाई 2019 को गिरवदार कर लिया गया अब मैं यही पूछना चाहूंगी कि लोग हमारे कपड़ों पर कमेंट्स करते हैं कि इस लड़की ने कपड़े ऐसे डाले हैं इसके साथ बलादकार हो जाएगा उस छोटी सी बच्ची जिसको कुछ जानकारी नहीं है जिसको यह नहीं पता कि उसके लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है उसको सिर्फिक टोफी के हिलालस देकर उसे जाकर रूम में जाकर उसके साथ बलादकार कर दिया गया आज के लिए इतना ही देश और दुनिया की दमाव खबरों के लिए देखे रहे अर्थप्रकास टीवी ताजा अपडेट्स के लिए अर्थप्रकास टीवी को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें